जेहिं साथियो मैं दिल्ली से अलका लांबा। सो से उपर साथी जोड़ चुके हैं, बहुत दिनों के बाद लाइव आ रही हूँ क्योंकि बहुत लोगों ने मुझे कहा कि मैं खामोश क्यों हूँ, मैं बोलती क्यों नहीं हूँ मैं बोली थी 9 अप्रेल को, 9 अप्रेल 2018 को, जब उन्नाव की हमारी एक बेटी, विधायक हूँ मैं, वो भी विधायक है उन्नाव का, भाजबा का विधायक है वो हमारी एक नवालिक बेटी को गरीबी का फायदा उठाते हूए उसकी, नोक्री का लालच देकर उसे घर बुलाया और उस नवालिक बेटी का बलातकार करता रहा, करता रहा, करता रहा उसका घर परिवार अकेले इस बात को उठाते रहे और हम तक आप तक वो बात कभी पहुँची नहीं पाई लेकिन पहुँची, 8 अपरल 2018 को पहुँची हम तक बलातकार कब हुआ था? 4 जून 2017 को जो F.I.R. वो बताती है नावालिक बेटी के साथ भाजपा के विधायक, सम्मानित विधायक अभी भी भाजपा के सम्मानित सदस्से हैं 2019 में भी 4 जून को बेटी का बलातकार हुआ, F.I.R. में लिखा है लेकिन न्याई नहीं मिला 8 अप्रेल 2018 को लगभग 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 एक साल बाद पिता ने आए मांगने मुख्य मंत्री योगी अधित्यनाद के दर्वाजे पर जाते है, पुलीस को बुलाया जाता है उन्हें वहां से घसीट के ठाने ले जाया जाता है पिता की इतनी बिटाई की जाती है हिरासत में, इतनी बिटाई की जाती है कि बलातकार की अपनी बेटी के लिए नहीं मांगने वाली पिता की मौत हो जाती है हिरासत में उसके बाद क्या होता है उसके बाद हो हंगामा होता है आप और हम लोग सडकों पर आते हैं भाजपा की केंदर की सरकार और उत्तरपरदेश की सरकार को जुकना पड़ता है फायर दर्ज करके कुलदीप सिंग सैंगर को जेल की सलाकों के पीछे भेजना पड़ता है लगा कि अब नयाय हो जाएगा अब नयाय हो जाएगा पिता को अपनी बेटी को नयाय दिलाते दिलाने पर मोत के घाट उतार दिया गया लेकिन फिर पता लगता है कि उसके चाचा को पूरे परिवार पर दबाब बनाया जा रहा है कि केस वापिस ले लिया जाए लेकिन परि 22 जुलाइ रवीवार को एक ट्रक हादसे में चाची और मौसी राइबरेली जो जा रहे थे तारीक पर उनका वकील और पिड़ता उनका ट्रक के साथ एक्सिडेंट करवाया जाता है क्योंकि दबाव में नहीं आ रहे थे केस वापिस नहीं ले रहे थे और पिड़िता की चाची और मौसी की हादसे में मोथ हो गई है यह 2019 है कुलदीप सेंग सेंगर जेल में है जेल में से कौन-कौन मिलने गया कब-कब मिलने गया यह आपको बता होगी देखिएगा जरूर चाची और मौसी की मोथ हो जाती है पिड़िता और उसका वकील गंबी रूप से घायल इस समय लखनव के ट्रॉमा सेंटर में जिंदगी और मोथ से जूज रहे हैं पूरा सनरक्षन केंदर की और उत्तरपरदिश की सरकार का प्राप्त है और किस-किस का प्राप्त है वीडियो दिखा लिए जरूर देखिएगा जिने आपने 2019 में दुबारा सांसद बनाकर वोट दिलाकर जिताया है वो सांसद जिनका नाम है भगवा धारी हैं भगवा पह भाटपा के विदाय कुलदीप सिंग सेंगर के मदद के बिना साक्षी महराज सांसद नी बन सकते थे उन्होंने जेल में बैच हुए साक्षी महराज भाटपा के जो सांसद चुनकर रहे हैं की मदद की और वो सांसद बनकर पहुँच गए इसलिए जेल में एक बलातकार की आरोपी भाटपा के विदायक का धन्यवाद करने पहुँच गए अब आपको वीडियो भी दिखा रहे हैं कौन दोशी है आप या हम जिनों ने वोट दिया या यह आप तैंक करिएगा और शले बात करते हैं साक्षी महराज के जो हमेशा अपने बयानों से सुर्कियों में रहते हैं लेकिन इस बार फिर से वो विवादों में आ सकते हैं क्योंकि आपको बताएं कि यहाँ पर साक्षी महराज सामोई दिशकर्म के साथी पीडित के पिता के हत्या के मामले में आरो करने आया था हमारे यहां के बहुत की एश्रोशी लूप परी विरायत पुल्दीव शेंगर जी यहां काभी समय से है चुनाव के बाद उनका धनिवाद करना चीज संजाते हूं तो यह लगता है कि मुझी भईश लगता है इनके लिए एक बालातकार का आरोपी जो जेल में है जिसा धन्नवत करना चाहे है वो बहुत ही यश्चस्वी विधायक है नभालिक बेटी का बालातकार है पोक्सों के तहत इनके उपर मामले दर्ज है यह भाजबा की सरकार से उमीद की चाहती है क्योंकि अधिकार दे दिया आपने उनको हर्याना की जेल में नभालिक बेटी के बलातकार में राम रहीम, बाबा राम रहीम कहते हैं वो भी जेल गए उम्र कैद हुई है लेकिन हर्याना की भाजबा की सरकार उन्हें खेती करने के लिए बेल देने जा रही है हमने हक दिया है 14 में वोट दिया था बेटी बचाओ के नारो के बाद उसके बादे हमारे सामने आते हैं भाजबा के विधायत बलातकार करते हैं नावालिक बेटियों का और हम इन्हें दुबारा 19 में जिता कर भेज चाते हैं इसका ये मतलब निकाला गया है हमने इन्हें लाइसनस दे दिया है हमने इन्हें दुबारा जिता कर दुबारा वोट देकर कुलदीब सिंग सैंगर जैसो को निर्धोस्थ थाबित कर दिया वो तो बेफजूल के अब जेल में बैठे हुए हैं उनका कोई कसूर नहीं है क्योंकि लोगों ने दुबारा से इने जिता दिया है लानत किस किस को देंगे माफी चाहूंगी बुरा लगेगा जरू 2014 में 33 पृतिशत गंबीर अपरादी जिनके उपर आरोब थे बलातकार के आतंकवाद के भरस्टाचार के हत्याओं के उन्हें सांसत बनाया था और 2019 में कमी रह गई होगी पिछली बार 10 पृतिशत बढाकर 43 43 पृतिशत गंबीर अपरादियों को अपना सांसत बनाकर देश और सदन संसत सूप दिया है अब क्यों हो अल्ला करते हैं? बैटिये नाराम से पांच सल भुपती हैं इन सब को सब्ता का पूरा संरक्षन पर आप थे आप कोन है? गरीब आदमी? जेब में पैसा नहीं है? सत्ता नहीं है? पैसा नहीं है? कुछ नहीं है आपके पास कौन सुनेगा आपकी? यही तो होना था जो हुआ है 17, 18, 19, 19 में दुबारा उनी की सरकार जिनके विधार बलातकार करते हैं उनी का सांसत जीता है जेल में मिलने जाता है तो और क्या होगा? यही तो होगा मामले वापिस अगर नहीं लेंगे इन सत्ता में बैठे बात पर सांसत बलातकार की नबालिक बेटियों के आरोपियों के खिलाब वापिस नहीं लेंगे अगला घर अगली बेटी आपकी भी हो सकती है कोई कानून नहीं है इस देश में कोई न्याय नहीं है इस देश में चीखते चिलाते रह जाएंगे कोई नहीं सुनने वाला है बेटी बचाओ कनारा चोदा का था 19 का नहीं है चुदा में के बाद 17 में बलातकार किया था कुलदीप सिंग सेंगर ने नबाली बेटी का जेल गया लेकिन 19 में 12 सत्ता सोपी है शायद उनको लगने लगए कि आपको इन नबाली बेटियों के बलातकार मन्जूर है इसलिए इन्हें सत्ता से बिदखल करने के बजाए और बह पहुंचाई उसके बाद अब उत्तर परदेश से ही समरिती इरानी जी को माहिला बाल विकास मंतराले सोप दिया गया है लोग सभा की स्पीकर स्पीकर जो उस पद पर आसीन है जिसे मुझे नहीं लगता किसी की सहायता की भी ज़रूरत है उस पद पर आसीन है अगर आजम उनके खिलाब कुछ बार बोलते हैं तो समरिती इरानी तुरंट आवाज उठाती है पुरा सदन आवाज उठाता है लेकिन हमारी उन्नाव की इस बेटी के साथ लगाता है उसका पिता मार डाला उसकी मौसी उसकी चाची मार डाली उसका चाचा जेल में है उसके वकील और आज जिन्दगी और मूत में से जूच रिये एक आवाज नहीं उठती एक आवाज नहीं उठती विधायक हूं मैं भी जाईए अपनी प्रोफाइल मेरी प्रोफाइल पर देखिए विधायक को क्यों लोग चुनते हैं एक भोपाल में भी चुनी है आतंकी आरोपी है दस सा जेल काट के आई है सामसर चुना है लोग गए उनके पास विकासकारियों को लेकर बोला ये विकासकारिय करने नहीं आई हूँ जिस काम के लिए चुना है जिस काम के लिए कौन से काम के लिए हिंदू मुसलिम मंदर मस्जद संप्रदाइक दंगे भगवा करन, भड़काओ, लड़ाओ, कतलियाम कराओ, सक्ता में बने रहने का यही एक इनका फार्मूला है जिस पे हम सबने ये दावा करते हैं भाजपा के लोग की हम, पूरे देश ने मोहर लगाई है इन्हें बहुत बड़ी गलब फैमी हो चुकि हमने मोहर लगा दी है कि इनके सांसद, इनके विधायक हमारी नवाली बेजियों के बलातकार करते रहें इस पे मोहर लगाई है, इनका मानना है, इसलिए मुझे लगता है, खामोश हो जाई है मुझे भी बोलने के लिए बार बार मत कहिए, मत कहिए मैं तो ये भी सोच रहे थी है, उन्निस का एक के बाद अभी दिल्ली का चुनाव आ रहा है, लड़ू या ना लड़ू क्योंकि हमारे जैसे, पड़े लिखे इमानदा, दावा करती हो इमानदारी का चुनोती देकर, एक कारोब बता दीजिए, अब प्राधिक मामला हो, भिस्टाचार का मामला हो, एक कारोब बता दीजिए, करोड़ो रुपे का फंड विकास पे लगाया, भिस्टाचार प्लगा दीजिए, लेकिन लोगों को आज लगता है हमारे जैसे, पड़े लिखे इमानदार संगर्श करने वाले लोगों की आवास बुलत करने वाले जन प्रतिनीदियों की कोई जरूरत नहीं है, ये 2019 के चुनावों ने साबित किया है कही ना कही, लोगों से जब मैं पो हमने तो लहर में, हमने तो लहर में एक बटन लगा तार दबा दिया, उन्हें सत्ता देश सोब दिया, हमने तो अपने उमिद्वार देखे ही नहीं, इसलिए पता ही नहीं चला कि कब हमने एक बलातकार के आरोपी, आतंकी के आरोपी, हत्या के आरोपी, ब्रस्टाचारी का बटन दमाकियों से संसद और देश सोब दिया है हमें पता ही नहीं चला क्योंकि हमने एक बड़ा नेता देखा था हमने एक बड़ी पर्टी और चुनावचिन जो बड़ा नेता दिखा रहा था हमने तो देखा ही नहीं कि कभी ये 43 परतिशत बलातकारी हत्यारे आतंकी व्रसचारी सदन पोच के इसलिए लगतानी देश में हमारे जैसे लोगों की कताई भी इस लोगतंतर में जरूरत है ये लोगतंतर का एक बड़ा मज़ाख है कि आज उन्नाव की एक गरीब बेटी उन्नाव की एक गरीब बेटी 2017, 2018, 2019 आ गया उसे किसी तरह का संरक्षन नहीं मिल रहा, उल्टा जेल में जो बैटा है ये जो भगवाधारी, क्या नाम है इसका भगवाधारी जो आप ये मैं आपको बतारती साक्षी महराथ सांसत बनाया है ये हमारी नाबालिक बेटी के बलातकार जिसका हुआ है, जिसका पिता मोध घाट उतार दिया गया, जिसका चाचा जेल में है जिसकी चाची और मौसी को मोध को घाट उतार दिया, जो जिन्दगी और मोध की सास आज लखनव में ले रहे हैं हस्पताल में इस आक्षी मेराज उन्हें नहीं मिलने जा रहे है उनका दर्द नहीं पूछने जा रहे है उनको न्याय मिले इसकी चिंता नहीं है इस आक्षी मेराज जेल में बंद उस बलातकार की आरोपी को मिलने जाते है जो भाजपा का आज भी भाजपा से निश्काशित नहीं किया गया है उसी आज भी देश के परधान मंत्री नरिंद्र मोदी जी से पूछना चाहूंगी उत्तर परदेश के मुखे मंत्री से पूछना चाहूंगी भाजपा की महिला मंत्रियों से पूछना चाहिए बलातकार का अरोपी है जेल में पीड़ता की बहन बता रही है कि ये हादसा नहीं है ये साजिश के तहट मारने की एकती कि सारे सबूत मिटा दालिए खतम कर दीजे कि सबूत के अभाव में अदालत में सुनवाई जो है वो बंद हो जाए और भलातकार का अरोपी भाजपा का सम्मानित विधायक रिहा हो जाए सिर्फ उसे रिहा करने के लिए आज एक गरीब बेटी और उसके परिवार के पीछे जान अथोर कर पढ़ चुके है अवाज उठाएए उठाइए आवाज अदालते बिख चुकी है, प्रसाशन बिख चुका है, पुलीस बिख चुकी है, मीडिया बिख चुका, यह सिर्फ सोशल मीडिया, फेस्बुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, वटसप है, जिस पर हम और आप बात कर पा रहे हैं, सीधे समबात कर पा रहे हैं, अपने दिल का दर तो किसी की आवाज बनकर बोल पा रहे हैं, क्योंकि बार बार कहा जा रहे हैं, आप खामोश क्यों हैं, बोल के भी क्या कर लेंगे, बोला था 2017 में, देखिएगा 9 April 2018 का मेरा वीडियो देखिएगा थूखा था इन लोगों के मुपर, जिनके मुपर थूखा था, आज व सेगर को मिलने जाते हैं, क्यों बाहर जो खुले आप बलातकारी घूम रहे हैं, जिनके जो हमारी बेटियों को नोच रहे हैं, उनके मन में कैसे डर आएगा, उन्हें तो संरक्षन मिल रहा है, सत्ता में बैठे हुए लोगों का पूरी तरह संरक्षन परापता है, पुलीस जिनको खुद गुजरात के कोट ने तड़ी पार करके गुजरात से ही भार कर दिया था, जेल में रहे थे, आज वो देश के ग्रह मंतरी हैं, ठाने में एक छोटा मोटा गुंडा भी, जिसकी तस्वीर आज के देश के ग्रह मंतरी के साथ है, वो ठानेदार ऐसे चुको जा इसलिए पुलीस कानून की रखवाली नहीं कर रही, सप्ता में बैठे, जो लोग हैंके गुंडों की रखवाली कर रही हैं, उन्हें संव्रक्षन दे रही हैं, इसलिए अपराधी इस जंगल राज में घूम रही हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूंगी, सारे उधार और उसे, बलातकारियों को जो जेल में मिलने जाते हैं, भगवादारी, साक्षी महराज होंगे किसी के लिए महराज, लेकिन आप जब एक बलातकार के आरोपी को जेल में मिलने जाते हैं, अपने सांसत बनने के तुरंत बाद उसे धन्यवाद देने, तो लानत देती हूं आपको भी और जिनोंने आपको वोट देकर चुना है अब जितना मरजी कही है अगर लोक तंत्र में मद्दाताओं को गाली दे रहे हैं ऐसे मद्दाताओं को लानत है जिनोंने ऐसे आदमी को चुनकर सांसत बनाया है जो हमारी नाबालिक बेटी के बलातकार के आरोपी को जे देश के जो दलाल बैठे उनको सबको लाना था धिकर है एसे लोग तंतर पर जो ऐसे लोगों को आपने चुना है भुगतना हमें और उनको पढ़ रहे जिन्हों ने शायद इन्हें अपना बोर्देकर नहीं चुना है पूरे देश को भुगतना पढ़ रहा है क्योंकि सत्ता दे दिया आपने इनके हाथ में देश दे दिया कलम दे दिया उसके दम पर आज ये सत्ता का नंगा नाच कर रहे हैं डरती नहीं हो किसी से जंदगी दो दिन की है आज नहीं तो कल चले जाएंगे क्या फरक पड़ता है अमल होने के लिए कोई नहीं आया है बड़े-बड़ गरीब, शोशित, पीड़ित इस तरह के आज सहे लोगों की आवाज बन कर गुचती रहूंगी दो दिन की जिंदगी है कल जाना है आज सही लेकिन आप से कहूंगी इस वीडियो को इसलिए शेयर करिएगा इनसक्ता के दलालों को समझ आ जाए साक्षी महराज जैसे सांसद आप को समझ आ जाए और इनकी दलाली करने वालों को समझ आ जाए कि अभी इस देश में कुछ लोग जंदा हैं जो खामोश नहीं रहेंगे जब तक आप में दम नहीं है उन्हें खामोश करने का तब तक ये गुंचती रहेगी आवास और ताकत देते रहेंगे शेयर करिए जाएगा मेरे इस वीडियो को डरती नहीं हो जादा से जादा फैलना चाहिए देखोंगी कितनी धंकिया आती है और कितनी मेरी आवास को खामोश किया जाता है खून खूलता है मैं बता रहे हूँ एक बेटे हैं मैं कह रहे हूँ आप अगर भाई हैं और पिता हैं अगर आ भाजपा शाषित राज्यों में जिस तरह से बलातकारियों को संरक्षन मिल रहा है उस आग में आप की बेटिया ना चलें इसलिए आवाज बुलंद करिये आप में आप डाकर दे लिए और इन्हें कहिए अभी भी इस देश में आवाजें जिन्दा हैं मैं लखनाओ के ट् जिन्दगी और मौत के सास ले रहे हैं उनका वकील सलाम करते हैं वकील को जिसने इस बेटी का केस लड़ने की ठानी और इस बेटी के लिए देश को कोंभी सब लोग दुआएं करें कि वो हमारी बेटी जिन्दा रह सके उसका वकील भी जिन्दा रह सके ताकि इस कि सजा काट रहे राम रहीम और आसा राम चेल में हैं। उसी तरह उमीद करती हूँ, दुआ करती हूँ कि वो ठीक हो कराएं। दर सिर्फी से बात का है कि अगर उन्हें कुछ हो गया, सारे सबूत खतम हो जाएंगे, केस बंध हो जाएगा, लेकिन भगवान के घर में देर है अन्धिर नहीं। में शुक्काम नहीं, आप सबी के साथ हैं। जै हिंद, जै भारत।